हे फ्रेंड, आज हम बनाएंगे poha, जो कि बहुत टेस्टी लगता है खाने में और बहुत healthy है। और ये लगभग हर घर में banaya jata hai, nashta में या फिर शाम के टाइम में स्नैक्स के रूप में भी खाया जाता है और ये बहुत healthy होता है। बच्चे या बड़े सभी को बहुत पसंद आते हैं poha. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने poha लिया है और ये poha जो है मैंने मोटा वाला यूज़ किया है और मोटा वाला ही poha बना है ताकि वो खिला खिला रहे। पतले वाले poha जो है वो अच्छे से खिला खिला नहीं हो पाता है। तो इसमें जो मैं वेजिटेबल यूज़ करूँगी वो सारे मैंने यहाँ पे कट कर लिए हैं। तो दो बड़े आकार का प्याज ली हूँ मैं, कट कर ली हूँ और थोड़ा सा गाजर और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया हुआ है और हरा मिर्च चार से पाँच ली हूँ मैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को अवॉइड करें। दो टमाटर और हरा धनिया और ये मैं बादाम भी ली हूँ और बादाम को जो है भून लेंगे और बादाम से जो है poha में और टेस्टी सा आ जाता है। तो सारी चीज़ हो गए हैं रेडी। तो चलिए poha बनाते हैं। तो उससे पहले मैंने यहाँ पे poha को वॉश कर लिया है। poha बनाने से कुछ देर पहले आप वॉश करके अच्छे से रख दें इसको, ताकि ये अच्छे से खिला खिला सा हो जाए। तो आप देख सकते हैं poha बिल्कुल खिला खिला सा है। और यहाँ पे मैं सरसों तेल में poha को बनाऊंगी। तो आप चाहें तो आपके घर में जो तेल यूज़ होता है आप उसमें poha बनाएं। तो इसमें पहले मैं बादाम को अच्छे से भून लूँगी। ये देखिए इस तरह से मैं poha बनाने से पहले बादाम को भून ले रही हूँ और सेम इसी तेल में मैं प्याज वगैरह सारी चीज़ों को भूनूंगी। तो poha ki recipe जो है बहुत सारी है और जो कोई वेजिटेबल डाल के बनाता है, कोई सिंपल सा प्याज मिर्च ऐड करके बनाता है, कोई आलू डाल के भी बनाता है। तो poha की बहुत सारी रेसिपीज़ होती है फ्रेंड। तो उनमें से मैं एक रेसिपी आज लेके आई हूँ जो कि बहुत मैंने सिंपल तरीके से बताया है और बिल्कुल भी ज़्यादा सामान का भी इसमें यूज़ नहीं है और ये बहुत healthy है और बहुत टेस्टी लगता है। बच्चे या बड़े सभी को बहुत पसंद आएंगे। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड। तो यहाँ पे मैं इसी ऑयल में अदरक डाल दी हूँ जो कटा हुआ था और हरा मिर्च को भी मैंने डाल दिया है और अब प्याज को भी डाल के इसको ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। ब्राउन हो जाने के बाद इसमें और जो गाजर वगैरह रखी हूँ वो सब ऐड करेंगे। तो ये देखिए ब्राउन हो चुका है प्याज अच्छे से। तो यहाँ पे मैं गाजर को ऐड कर दी हूँ इसमें और गाजर को ऐड करने के बाद टमाटर भी ऐड कर दें इसमें। तो सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से भूनेंगे। अब यहाँ पे मैं स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर रही हूँ। मेरा poha ज़्यादा है तो मैं एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। आप अगर कम poha बना रहे हैं तो कम नमक ऐड करें। तो यहाँ पे हल्दी पाउडर भी मैंने ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैं घर में मिक्स मसाला पीस के रखती हूँ, वो मसाला भी मैं थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगी।
उससे और टेस्ट अच्छा आ जाएगा। तो ये मैंने एकदम थोड़ा सा लिया है। तो ये देखिए सारे चीज़ों को डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब यहाँ पे मैं, आप देख सकते हैं, थोड़ा सा डाल डाल के थोड़ा थोड़ा करके सारे poha को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी अभी ऐड कर देंगे। और ये देखिए सारे पोहे को मैंने डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं poha बहुत खिला खिला सा है और बिल्कुल आपस में चिपका नहीं है और ये बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड और healthy भी होता है। आप सुबह के नाश्ते में फटाफट से बना सकते हैं और शाम को भी बना के इसको खाया जा सकता है। बहुत टेस्टी लगता है और healthy भी होता है। बच्चे बड़े सभी इसको अच्छे से चाव से खाते हैं। तो ये देखिए poha कितना सुंदर लग रहा है देखने में। और इसमें जो बाज़ार में मिक्सचर मिलता है, जिसको हम लोग चनाचूर भी कहते हैं, आप लोग क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये सारे मिक्सचर को मैंने डाल दिया है। मैं बहुत सारा मिक्सचर ऐड करती हूँ, इससे poha जो है और टेस्टी लगता है। और बादाम वगैरह भी इसमें ऐड कर दें। तो सारे पोहे हो गए हैं रेडी, अब सर्व करें। तो ये देख सकते हैं poha बिल्कुल टेस्टी लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी बना था। तो मेरी Sweta Kitchen चैनल पे आपको हर दिन new new recipe देखने को मिलेगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। और new new recipe देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you for.